आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे किसी भी फ़ोटो का अगर फेस स्मूथ करना हो तो किस तरीके से कर सकते हैं। मान के चलो हमारे सिस्टम में कोई भी परचेज किया हुआ फिल्टर, कोई भी प्लगइन नहीं है और हमें मैनुअल किसी भी फ़ोटो का फेस स्मूथ करना हो तो किस तरीके से कर सकते हैं। आज इसी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। तो हमारे डिस्प्ले पे जो फोटो दिख रहा है इसका आप फेस देख सकते होंगे कि बिल्कुल स्मूथ नहीं है और इसको हम स्मूथ करना चाहते हैं तो क्या-क्या चीज़ का यूज करते हैं। आप इस ट्यूटोरियल को पूरा ध्यान से देखें और आप चाहें तो इसका एक एक्शन भी क्रिएट कर सकते हैं ताकि आपको आसान हो। तो फिलहाल में हम इसका फेस स्मूथ करके हमको दिखाएंगे। अगर आपको एक्शन बनाना सीखना हो तो हमारे पीछे वाले वीडियो में चले जाएं और वहां से एक्शन बनाना सीख लें। उसके बाद इस पे आप वर्क कीजिएगा, इसका एक एक्शन बना लीजिएगा, तब आप आसानी से किसी भी फोटो में सिंगल क्लिक में आप फेस स्मूथ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। photoshop में कुछ भी सीखना रहेगा तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल आपके सामने लेने लेके आने का कोशिश जरूर करेंगे। तो चलिए अब देखते हैं टॉपिक पे। ये जो मेरा फोटो है, फोटो का हम सबसे पहले तीन कॉपी बनाएंगे। तीन कॉपी, कंट्रोल जे प्रेस करके कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल जे प्रेस कीजिएगा तीन बार। यहाँ देखिए तीन बार तीन कॉपी बना लेना है, एक दो तीन, और ये मेरा ओरिजिनल। तीन कॉपी बना लिए। ऊपर से दो कॉपी का आईबॉल को हम बंद कर दिए। ध्यान से देखिएगा, ये दोनों को हम बंद कर दिए। अब इस पे है आना है, ये वाले फोटो पे आ गए। ये वाले फोटो पे आने के बाद आपको क्या करना है, फिल्टर में चले जाना है। फिल्टर में जाने के बाद ब्लर पे चले जाना है और सबसे नीचे एक सरफेस ब्लर होगा। सरफेस ब्लर पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा इस तरीके का डायलॉग बॉक्स खुलेगा, उसमें रेडियस और थ्रेशोल्ड होगा। तो रेडियस को आप लगभग लगभग 50 रख लें और थ्रेशोल्ड को आप 25 रखें, मतलब दोनों इधर नीचे 25 और 50 इतना आप रख लिए। उसके बाद यहां से आप ओके कर लें। यहाँ पे 50 रखना है, यहाँ पे 25 और ओके कर लें। ये हो गया। ये मतलब कि सबसे फर्स्ट लेयर का काम खत्म हो गया। अब इसमें कुछ नहीं करना है। अब ध्यान से देखिएगा, ये थोड़ा सा टाइम लेगा, 10 सेकेंड 20 सेकेंड। ये हो गया। अब देखिए इसका काम हो गया। अब हम उसके ऊपर वाले को लेयर को ऑन करेंगे, आईबॉल को ऑन करेंगे। ये ऑन किए, इस लेयर पे चल गए। ध्यान दीजिएगा, इस लेयर पे जाइएगा तो ये ब्लू हो जाएगा, इस लेयर पे आएंगे तो ये ब्लू हो जाएगा, इस पे जाएंगे तो ये ब्लू हो जाएगा। इस पे आ गए। इस पे क्या करना है, इस फोटो में जाके यहाँ फिल्टर में जाना है, अदर में जाना है। यहाँ पे हाई पास का एक ऑप्शन होता है, हाई पास।
हाई पास पे जाइए और इसका रेडियस को आप 2.2 या फिर 2.5 तक आप लेके जा सकते हैं, आपका फोटो पे डिपेंड करता है, लेकिन 3 से कम ही रखिएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा। 2.2 हमने रेडियस इसका रखा और ओके कर लिया। उसके बाद इसका ब्लेंडिंग मोड, यहाँ से जो नॉर्मल है ये नॉर्मल को आप यहाँ से लीनियर लाइट पे लेके जाइएगा। लीनियर लाइट देखिए यहाँ ऑप्शन है, लीनियर लाइट पे लेके गए और इसका भी ये लेयर का भी काम खत्म हो गया। अब हम उसके ऊपर वाला लेयर पे काम करेंगे। ऊपर वाले लेयर का आईबॉल को हम ऑन करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे। ये ब्लू हो जाना चाहिए, ये सेलेक्ट किए। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल शिफ्ट, कंट्रोल शिफ्ट और you press करना है। कंट्रोल शिफ्ट और you, control shift और यू से फोटो आपका ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएगा। ये फोटो ब्लैक एंड व्हाइट हो गया। उसके बाद कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल एल प्रेस कीजिए, कंट्रोल एल लेवल खोलना है, कंट्रोल एल प्रेस करके लेवल को खोलें और यहाँ देखिए इनपुट है और आउटपुट है, तो आउटपुट लेवल में आपको 64 यहाँ पे कर लेना है। ये चीज़ का ध्यान दीजिएगा, 64 और यहाँ 225 ये हो गया। इतना समझ गए होंगे, इसको ओके कर लीजिए। इसमें हम सबसे पहले तो फोटो को ब्लैक एंड व्हाइट किए, उसके बाद लेवल खोले, उसका आउटपुट को 64 225 किए। उसके बाद इसका ओपासिटी को आप 50 कर लें, यहाँ पे 100 होता है, इसको आप 50 कर लें, 50%। इसका ओपेसिटी को हम 50% कर लिए। अब इसका ब्लेंडिंग मोड को हम चेंज करके यहाँ से सॉफ्ट लाइट पे लेके चले जाएंगे। यहाँ पे देखिए सॉफ्ट लाइट है। अब देखिए मेरा तीनों लेयर का काम हो चुका है, अब इसमें कोई काम नहीं है। अब इसमें फेस स्मूथ कैसे करेंगे वो चीज़ को देखिए। ये तीन चीज, तीन लेयर मेरा है, ये तीनों लेयर को आप कंट्रोल प्रेस करके तीनों को बारीक से आप सेलेक्ट कर ले, तीनों ब्लू हो गया। उसके बाद कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल जी प्रेस कीजिएगा, यहाँ से कंट्रोल जी प्रेस किए तो एक ग्रुप बन गया, मतलब तीन लेयर का एक ग्रुप बन चुका है वो, ये ग्रुप, ये ग्रुप बन गया। अब इसमें हम एक मास्क लगाएंगे। मास्क लगाने के लिए यहाँ आप कीबोर्ड के बटन से अल्ट प्रेस करें, अल्ट प्रेस करके ये जो सिंबल दिख रहा है यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो फोटो मेरा ओरिजिनल जो जैसा था वो ऐसा आ जाएगा और इसमें मास्क अप्लाई हो जाएगा। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये इसका काम खत्म हो गया। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ऊपर में व्हाइट होना चाहिए, नीचे में ब्लैक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से ब्रश टूल लेना है, ब्रश टूल को ले लीजिए। ओपासिटी और फ्लो को आप 100 100 कर लीजिएगा और मोड को यहाँ नॉर्मल ही रहने दीजिएगा। इतना समझ गए होंगे। अब फोटो को थोड़ा सा जूम करके आप इस तरीके से ब्रश को चलाएंगे तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से फेस ये स्मूथ होना स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप धीरे-धीरे ब्रश को चला लें।
इस तरीके से आप धीरे धीरे ब्रश को जब चलाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से ये फ़ोटो विदाउट फिल्टर, विदाउट कोई प्लगइन का, आप इस तरीके से कोई भी फ़ोटो को, वेडिंग फ़ोटो हो, पोर्ट्रेट फ़ोटो हो, किसी तरीके का अगर फ़ोटो हो, वो आप इसे चला के फेस स्मूथ कर सकते हैं। आपको पता चल रहा होगा कितना फ़र्क हुआ इस फोटो में। हम अभी आपको आफ्टर बिफोर दिखाने वाले हैं। पहले हम इसका फेस को स्मूथ करके दिखा देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये फ़ोटो और ये जो ज्वेलरी है, ज्वेलरी पे आप धीरे धीरे हल्का हल्का अगर चलाएंगे तो ये थोड़ा सा हाईलाइट हो जाएगा। देखिए दिखाते हैं आपको। तो आफ्टर बिफोर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए फोटो मेरा पहले ऐसा था और अभी ऐसा है, तो फेस स्मूथ हो गया। होता क्या था कि पहले हम ब्रश टूल से इस पे आ, हम कलर चढ़ाते थे, उसके बाद हम किसी फिल्टर का यूज करते थे, लेकिन बाई चांस अगर हमारे पास कोई फिल्टर ना हो स्मूथ के लिए तो क्या करेंगे। जैसे फिल्टर है तो उसमें लिमिट है, लेकिन इसमें कोई लिमिट नहीं है। जितना आप हाई पास वगैरह ये सब जितना बढ़ाओगे उतना तुम्हारा फेस को वो स्मूथ करते चला जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। और बताते हैं ये इसका एक्शन, एक्शन हम इसका बनाए हुए हैं, आप भी बना सकते हैं। ये फोटो का मेरा काम हो गया। अब देखिए हम कोई भी फोटो को हम एक ले लेते हैं। जैसे ये फोटो हमने लिया, यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप किया। अब इसका हम थोड़ा, ये तो स्मूथ है, लेकिन हम इसमें थोड़ा सा और अगर काम करते हैं तो किस तरीके से होता है। तो हम एक्शन बनाए हुए हैं एफ एट का, एफ एट का एक्शन बनाए हुए, थोड़ा सा सरफेस ब्लर में टाइम लेता है। उसके बाद ऑटोमेटिक ये डायरेक्ट मेरा ब्रश के जहां से ब्रश हम लिए थे डायरेक्ट वो वहां चला जाएगा। ये देखिए मेरा ब्रश आ गया। अब देखिए इस तरीके से आप धीरे धीरे इसको फेस को अब जब चलाओगे तो देख सकते हैं आप किस तरीके से ये स्मूथ कर रहा है। किसी भी फोटो को आप स्मूथ कर सकते हैं इस तरीके से स्मूथ कर सकते हैं। थोड़ा सा देखिए ज्वेलरी पे आप देख सकते हैं, अगर हम चलाएंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, लगेगा कि मान के चलिए अगर आप कोई भी मार्केट का कोई भी अगर फिल्टर यूज करते हैं तो फोटो ज्वेलरी जो है वो थोड़ा सा ये हो जाता है वाइब्रेट टाइप का, लेकिन इसमें अगर आप इसका यूज करेंगे तो ज्वेलरी आपका थोड़ा सा हाईलाइट दिखने लगेगा। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये हुआ। ई पे आप थोड़ा सा चला लें इस तरीके से, तो इस तरीके से आप भी एक्शन इसका क्रिएट कर लें। अगर क्रिएट एक्शन क्रिएट करने नहीं आता तो हमारे पिछले वाले वीडियो में जाइए और उसमें सीखिए कि किस तरीके से हम एक्शन बनाते हैं किसी भी चीज़ का। तो फ्रेंड्स आज तक के लिए इतना ही। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। photoshop में कुछ भी सीखना हो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल आपके सामने लेके ज़रूर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।